मैं लौटी हूँ गुड़ की एक ज़बरदस्त करारी और कुरकुरी ये snack recipe के साथ, जिसका नाम है gur makhana. एक बार जो आपने ये घर पे बना लिया तो बार बार बनाएंगे, मेरी गारंटी है। जो पॉपकॉर्न होते हैं ना, उसे भी आप भूल जाएंगे मखाने की अगर ये recipe आपने एक बार ये जो बना ली। स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून घी। घी मेल्ट हो जाए तो उसमें डाल देंगे मखाने। बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे रोस्ट करना है, कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। देखिए, इस मेजरिंग कप से मैंने दो कप मखाने लिए हैं। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो चिंता मत कीजिए, कोई भी एक कप की मेजरमेंट लीजिए और उसी में सारे इंग्रेडिएंट्स मेजर कीजिए। लो फ्लेम पर रोस्ट करते रहिए, टाइम थोड़ा सा लगेगा पर इससे बेस्ट टेस्ट आएगा गुड़ मखाने में, क्रंची और कुरकुरा। अगर आप हाई फ्लेम पर इसे रोस्ट करेंगे ना तो क्या होगा, ऊपर से तो बहुत जल्दी सिक जाएगा पर अंदर से जो मखाना है ना वो कच्चा रह जाएगा। जब तक कि ये रोस्ट हो रहा है ना, एक काम कर लेते हैं जल्दी से जल्दी SGfoodworld को ना सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी और वीडियोस आपके पास पहुंचती रहे। तो बीच बीच पे आप इसके दाने को उठा के चेक करते रहिएगा कि वो रोस्ट हुआ है या नहीं। अगर ये अच्छे से रोस्ट हो जाए, देखिए मैं एक बार फिर से दिखाती हूँ। तो जब आप एक मखाना हाथ में लेंगे और उसे दबाएंगे ना, वो पूरा क्रश हो जाएगा। देखिए इस तरह। तो इस टाइम पे आप फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा और इसे ठंडा होने के लिए किसी और परात या फिर किसी भी बर्तन में शिफ्ट कर दीजिएगा। जब तक कि ये ठंडा होता है हम गुड़ मेल्ट कर लेते हैं। कढ़ाई में एक टीस्पून घी ऐड करेंगे, लो फ्लेम ही रखनी है। साथ ही ऐड करेंगे आधा कप गुड़, यानी कि सौ से एक सौ पच्चीस ग्राम। इसे ग्रेट करके लेंगे ना तो जल्दी मेल्ट होगा। उसी कप में मेजरमेंट करनी है जिस कप में आपने मखानों को मेजर किया था। कोई भी ले सकते हैं आप, घर में कोई भी कटोरी पड़ी है, कोई भी ग्लास है, तो सेम मेजरमेंट रखनी है। ज़रूरी नहीं है मेजरमेंट कप का लेना है। इसे लो फ्लेम पर मेल्ट करना है। फ्लेम को लो रखने के ना दो बेनिफिट हैं। एक तो ये है कि मेल्ट भी अच्छे से होगा, मखाने भी अच्छे से बनेंगे और साथ के साथ ना ये जलेगा नहीं, जला जला स्वाद आता है वो बिल्कुल नहीं अच्छा लगता गुड़ मखानों में, तो वो हमें नहीं चाहिए। उसके लिए लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली स्टर करना है। और ये रेडी हो गया है या नहीं ये कैसे पता लगेगा वो मैं आगे बताऊंगी। मेल्ट होने के दो तीन मिनट बाद भी इसे स्टर करना है और उसके बाद चेक करने के लिए ना एक बाउल में पानी लेना है और उसमें एक दो ड्रॉप गुड़ की ऐड करनी है। अब जैसे ही दस सेकंड बाद ये थोड़ा सा नॉर्मल होगा तो हम चेक करेंगे तोड़ के, अगर ये टूट रहा है ना तो ये बिल्कुल रेडी है। इससे ज़्यादा जी हमें गुड़ को नहीं पकाना है। मैं एक बार दोबारा से चेक करके बताती हूँ। बाउल में पानी लेंगे और एक दो ड्रॉप गुड़ की ऐड करेंगे। ये जूम फेस में मैं आपको दिखा रही हूँ।
जैसे 10 सेकंड बाद नॉर्मल होने के बाद तोड़ के देखेंगे, ब्रेक होगा बिल्कुल टॉफ़ी की तरह, मतलब तैयार है। अब इसमें ऐड करेंगे हम आधा टीस्पून काली मिर्च, एक चौथाई टीस्पून से भी आधा काला नमक।
नमक और काली मिर्च डालने से ना गुड़ की जो मिठास है वो बैलेंस हो जाएगी।
साथ ही डालेंगे एक टेबलस्पून सेसमे सीड्स यानी कि वाइट तिल, इससे बहुत ही बढ़िया लुक आती है। मिक्स करने के बाद इसमें सारे मखाने ऐड कर देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम बंद कर दीजिएगा इस टाइम पर। मिक्स करना है, अच्छे से कोट करना है ताकि गुड़ जो है मखानों पर अच्छे से सेटल डाउन हो जाए। देखिए बिल्कुल बढ़िया से कोट हो चुका है। ये वाला स्टेप ना मिक्स करने का और इनको अलग करने का जल्दी जल्दी करना पड़ेगा, क्योंकि एक बार जब ये ठंडे हो जाएंगे फिर ये अलग नहीं हो पाएंगे। एक परात में मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। अभी बहुत ही गर्म है तो स्पैचुला की मदद से मैं इसको अलग कर रही हूँ। 10-20 सेकेंड बाद ना ये ऐसे हो जाएंगे कि आप हाथ से इसे टच कर पाएँ। तो एक एक मखाने को अलग करते जाइए, जल्दी से जल्दी ये काम कीजिएगा। रोल भी करना है ताकि जो गुड़ के एंड्स हैं वो ना दिखें। ये प्रोसीजर बहुत जल्दी करना पड़ेगा जी, नहीं तो एक बार ठंडा होने के बाद ये अलग नहीं होंगे और फिर ये टूटे टूटे दिखेंगे। सावधानी से भी कीजिएगा ये काम। रेडी है हमारे गुड़ मखाने करारे और कुरकुरे। एयर टाइट जार में इस गुड़ मखाने को स्टोर कीजिए और बहुत लंबे चलेंगे ये। मेरे तो ये घर में सबको ही बहुत पसंद आई है रेसिपी। आप भी ट्राई कीजिए और मुझे लिख के बताइएगा कमेंट सेक्शन में कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया Tasty recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.